वबरकातुहू। आज मालेगांव शहर में एक वीडियो वायरल हो रहा है। काफ़ी सारे मोबाइल से मुझे तकरीबन 16 से 17 फ़ोन आ चुके हैं सुबह से कि मालेगांव में एक बच्ची को आज़ाद नगर हद्दी में आ, किसी ने चाकू मार दिया। वो उसको उठा कर लेके जाने की कोशिश कर रहा था लेकिन बच्ची ने हाथ पैर मारी तो उसने चाकू मार कर और भाग गया। लेकिन ऐसा अल्हम्दुलिल्लाह मालेगांव शहर में कोई भी वाकया नहीं हुआ है। हमने अभी आज़ाद नगर पुलिस स्टेशन में भी इस ताल्लुक से मालूमात ली और वीडियो फिर लोगों ने हमको डाला कि यार ये वीडियो आज़ाद नगर वो वीडियो के अंदर बोल रहा है और मोहम्मदिया मस्जिद बोल रहा है। मैं ये वीडियो दो मिनट के लिए आप लोगों को बताना चाहता हूँ कि ये वीडियो आप लोग देखो। तो ये वीडियो मालेगांव शहर में वायरल हो रहा है और बोला जा रहा है कि ये मालेगांव का है, लेकिन हम लोगों ने कंफर्म किया ये मालेगांव का वीडियो नहीं है। मैं आप लोगों को बताता चलूँ कि ऐसा कोई भी घटना अगर मालेगांव शहर में होती है तो मालेगांव शहर के जितने भी सोशल वर्कर है, सियासी समाजी लोग, इन लोगों को पता चल जाता है। अल्हम्दुलिल्लाह ये वीडियो हमारे मालेगांव शहर की नहीं और ये काफ़ी पुरानी वीडियो है, ये अभी की वीडियो नहीं है। इससे पहले भी ये वीडियो हम लोगों के पास आई थी। तो ये वीडियो गुजरात सेट की है, मालेगांव की नहीं है। आप लोगों से गुजारिश करते कि इस तरीके से जो माएँ अपने बच्चों को लेकर ज़्यादा घबरा रही हैं और ये बोला जा रहा है मालेगांव शहर में कि बच्चे पकड़ने वाले घूम रहे हैं, तो ऐसी कोई भी आ, मतलब बात नहीं है कि अपनी माएँ घबराएं और अपने बच्चों को स्कूल जाने से रोके या और भी कोई मतलब मामलात में माएँ घबराएं। हम लोग मालेगांव शहर के सभी सोशल वर्कर, उसके अलावा सियासी समाजी लोग एकदम होशियार है। अगर ऐसा कोई भी मामला सामने आता है तो हम लोग ऐसे लोगों को पकड़कर सबसे पहले पुलिस डिपार्टमेंट के हवाले करेंगे। सिर्फ आप लोगों से गुजारिश ये है कि कोई भी ऐसी फेक वीडियो अगर आप लोगों के मोबाइल पे आती है तो बराए मेहरबानी आप लोग ऐसी कोई भी वीडियो चलाकर मालेगांव शहर के जो हमारी माँ बहनें हैं इन लोगों को डराने की कोशिश ना करें। आप लोगों की बड़ी मेहरबानी होगी कि ऐसी फेक वीडियो ना चलाए और अगर ऐसी कोई फेक फेक वीडियो चलाता है तो उसके खिलाफ पुलिस ने में इसके पहले भी बोला गया है कि उसके खिलाफ पुलिस कुछ ना कुछ एक्शन लेंगी। तो आप लोगों से भी हम गुजारिश करते और मालेगांव वालों से ये आ, मतलब अपील करते हैं कि कोई ऐसी घबराने की ज़रूरत नहीं है। जितनी भी वीडियो आ रही है बच्चों के ताल्लुक से ये फेक वीडियो है। शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।